श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मित्रों, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। इस बार सावन के किसी भी सोमवार को तुलसी का यह दिव्य प्रयोग आपको मालामाल बना देगा। मित्रों, अभी सावन का बहुत ही पवित्र महीना चल रहा है। सावन में भगवान शंकर साक्षात पृथ्वी लोक पर निवास करते हैं। हम सभी लोगों के आसपास में रहते हैं और हमारी हर प्रकार की मनोकामना और कष्ट को दूर करते हैं। इस पवित्र सावन के महीने में जो भी भक्त सच्चे भाव से, सच्चे मन से माता पार्वती भोलेनाथ की शरण में जाता है, उनकी हर मनोकामना, हर इच्छाएं भोलेनाथ और माता पार्वती जरूर पूरी करती हैं। दोस्तों, सावन मास में आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। मात्र शिवलिंग पर एक लोटा जल अर्पित करने से भगवान भोलेनाथ आपके सभी संकटों को समाप्त करते हैं। शिव पुराण में बताया जाता है कि सावन के पवित्र महीने में घर परिवार में किसी एक सदस्य को एक तांबे के लोटे में जल भरकर और उसमें थोड़ा गंगा जल मिलाकर शिवलिंग पर चढ़ाने से भोले बाबा आपको धन से मालामाल कर देते हैं, क्योंकि सावन मास में भगवान शंकर धरती पर आकर अपने हर भक्त के घर में वास करते हैं। अगर आपके पास समय ना हो, घर में किसी भी महिला को एक लोटा जल अवश्य अर्पित करना चाहिए। दोस्तों, भोले बाबा सच्ची भक्ति के भूखे हैं, वो आपसे कुछ नहीं मांगते। सच्ची भावना और सच्चे मन से अगर आप उन पर जल भी अर्पित करते हैं तो महादेव आपके घर में अपना स्थान बना लेते हैं। शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि अगर आपके माता पिता नहीं है तो आप भगवान शंकर और माता पार्वती को अपने माता पिता सच्चे हृदय से एक बार मानकर देखिए, वो आपकी हर मुराद अवश्य पूरी करेंगे, क्योंकि शिव जगत पिता है। एक बार आप सच्चे दिल से पुकार कर तो देखिए, शिव दौड़े चले आएंगे। दोस्तों, अगर आप भी भगवान शंकर के सच्चे हैं तो वीडियो लाइक करें और कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय हर हर महादेव जरूर लिखें। भगवान शिव के लिए एक लाइक बनता है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाएगा। दोस्तों, वैसे तो भगवान भोलेनाथ की पूजा में तुलसी का प्रयोग नहीं किया जाता है, पर इस बार सावन के किसी भी सोमवार को तुलसी का यह दिव्य प्रयोग आपको मालामाल बना देगा और आपके सभी कष्टों और बीमारियों को जड्डा से खत्म कर देगा। दोस्तों, तुलसी का पौधा तो प्रत्येक हिंदू घर में होता है, लेकिन बहुत कम लोग तुलसी के संबंध में शास्त्रों में बताए गए महत्वपूर्ण नियम नहीं जानते। तुलसी की पूजा कैसे करनी चाहिए, तुलसी को जल कैसे देना चाहिए, तुलसी के पास कौन सी वस्तुएं शुभ होती हैं आदि कई महत्वपूर्ण नियमों का पालन करना आवश्यक होता है। इसके अलावा अगर आप हो सके तो तुलसी के नीचे यह एक चीज बांध देते हैं तो आपको मां तुलसी का ढेर सारा आशीर्वाद मिलता है और आपके घर में मां लक्ष्मी जी सदैव ही निवास करती है। दोस्तों, तुलसी का पौधा घर में होना परिवार के प्रत्येक सदस्य के लिए लाभकारी होता है। यह पौधा हर प्रकार से उपयोगी होता है। पुराण के अनुसार तुलसी में देवी लक्ष्मी जी का वास होता है और नियमित रूप से इस पौधे की पूजा करने से लाभ भी अवश्य मिलता है। लेकिन यदि आप तुलसी को घर में रखने के साथ ही उसके नीचे यह एक चीज बांध देते हैं तो आपको तुलसी लगाने का कई गुना अधिक फल प्राप्त होता है, क्योंकि इस एक चीज के बिना तुलसी अधूरी मानी जाती है। यह चीज तुलसी को संपूर्ण बनाती है। वेद पुराण में इसके बारे में विस्तार पूर्वक बताया गया है।
लेकिन इसी के साथ क्या आप जानते हैं कि सावन में तुलसी की पूजा करने से भगवान श्री विष्णु और माता लक्ष्मी जी अति शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे प्रार्थना करते हैं, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों के बीच इसे शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में लिख दें जय मां तुलसी, जय मां लक्ष्मी। मां तुलसी के लिए एक लाइक तो बनता है। मां की कृपा सदैव आपके परिवार पर बनी रहे। दोस्तों, भारत ही नहीं बल्कि संसार के लगभग अधिकांश देशों में तुलसी को बहुत ही पवित्र की दृष्टि से देखा जाता है। अनेक औषधीय गुणों से भरपूर तुलसी धार्मिक महत्व भी है। अनेक धार्मिक अनुष्ठान हो और तांत्रिक प्रयोग में इसका उपयोग होता है। पुराणों में तुलसी को भगवान श्री विष्णु जी की पत्नी होने का गौरव मिला है। इसके साथ तुलसी जगत जननी भी है। परमात्मा के अनेक दुर्लभ वरदान में से एक है। तुलसी के बिरवा को अमृत रूपी कहा गया है। जहां तुलसी का पौधा लगा होता है वहां ब्रह्मा, विष्णु, शिव यानी कि त्रिदेवों का निवास होता है। और तुलसी की पूजा करने से महापाप भी उसी प्रकार नष्ट हो जाते हैं जैसे सूर्य के उदय होने पर अंधकार नष्ट हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है उस घर में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। भगवान विष्णु जी की पूजा और प्रसाद में तुलसी के पत्ता होना बहुत जरूरी मान जाता है, क्योंकि इसके बिना पूजा अधूरी मानी जाती है। इन्हीं कारणों से सभी हिंदू परिवारों में तुलसी का पौधा लगभग होना जरूरी होता है। अगर आपके घर में भी तुलसी है तो सुख, शांति और समृद्धि के लिए तुलसी मां को चुनरी अवश्य उठानी चाहिए और तुलसी मां को चुनरी चढ़ाने से आपके घर में सुख समृद्धि आती है। अक्सर लोग जाने अनजाने में कई गलतियां कर देते हैं। वो तुलसी का पौधा तो लगा लेते लेकिन तुलसी मां को चुनरी नहीं उड़ाते, जिसके कारण उन्हें शुभ फलों की प्राप्ति नहीं होती है। मां के ऊपर तुलसी जरूर बांधनी चाहिए। तुलसी न केवल एक पौधे है बल्कि यह हमारी मां के समान है। कई घरों में तुलसी पर चुनरी ओढ़ा कर रखा जाता है, लेकिन इसका ध्यान कुछ लोग ही रखते हैं। कई लोग यह भी गलतियां कर देते हैं कि तुलसी की चुनरी काफी पुरानी हो जाती है, फट जाती है, लेकिन वह फिर एकादशी या फिर अन्य कोई शुभ दिवस पर आपको बदल देना है, फिर आपको नया चुनरी चढ़ाना है। दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहूंगा, बिना चुनरी के मां अच्छी नहीं लगती। दोस्तों, तुलसी में कई चमत्कारिक गुण होते हैं। जो लोग तुलसी विवाह कराते हैं उन्हें कभी भी कोई संकट नहीं सताता, नहीं उनके विवाह में देरी होती है। शालिग्राम और तुलसी की विवाह कराने से कलह, क्लेश, दुख तकलीफ समाप्त हो जाते हैं और रोग दोष समाप्त हो जाते हैं। दोस्तों, तुलसी के पास ये कभी न रखे। मित्रों, तुलसी के पास शिवलिंग कभी न रखे और गणेश की प्रतिमा कभी न रखे। शिवलिंग के पास कपड़े कभी न सुखाए। दोस्तों, सुखाने वाले कपड़ों से पानी लगता, जिससे घर में नकारात्मकता फैलता है, तो तुलसी के पास कपड़े भी न सुखाए। दोस्तों, तुलसी के पास हमेशा साफ सुथरा रखे। दोस्तों, रविवार के दिन भी तुलसी को छूना वर्जित माना गया है। दोस्तों, आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो लाल मौली धागा का यह उपाय करना है। इसके लिए आपको तुलसी के पौधे पर फाइव हल्दी की गांठे को मौली धागा से बांधकर तुलसी के पौधा पर बांधना है। अगर यह उपाय सावन पूर्णिमा के दिन करते हैं तो आपके हर प्रकार के मनोकामना की पूर्ति होती है। इच्छित नौकरी के लिए सात लाल चूड़ी और फीता तुलसी के पौधे पर बांधना है। अगर आप ऐसे कर लेते हैं तो आपके घर में कभी धन की कमी नहीं होगी, आपके तिजोरी हमेशा पैसे से भरे रहेंगे। मित्रों, ये थी आज की छोटी सी जानकारी। उम्मीद करता हूं हमारे द्वारा बताए गए जानकारी आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।